मॉर्निंग मेरे प्यारे बउआ लोग, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग ठीक ही होंगे और मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे, है ना? तो बउआ हो, हम लोग आज चल रहे हैं Oxford Current English translation की ओर, है ना? आज हम लोग सीखेंगे बउआ हो Oxford Current English translation, जिसमें हम लोग सीखेंगे बउआ हो use of A an and the के बारे में, है ना? Use of A and A an and the के बारे में सीखेंगे बउआ हो। तो आज हम लोग कौन सा एक्सरसाइज चलेंगे? तो आज हम लोग चलेंगे exercise 30 यानी 30। तो देखिए बउआ हो, पहला सेंटेंस क्या कहता है? कहता है, देखिए पहले आप जान लीजिए कि ए का प्रयोग कहाँ करते हैं, एन का प्रयोग कहाँ करते हैं और द के प्रयोग कहाँ करते हैं, है ना? तो ए का प्रयोग होता है कॉन्सोनेंट के पहले और एन का प्रयोग होता है वॉवेल के पहले और द का प्रयोग करते हैं ज़्यादातर हम लोग जो दुनिया में केवल एक हो उसके पहले द का प्रयोग करते हैं और निश्चित बताता हो उसके पहले द का प्रयोग करते हैं। तभी हम लोग सीखेंगे बउआ हो ए एन के प्रयोग, उसके बाद हम लोग सीखेंगे द के प्रयोग। तो चलिए पहला सेंटेंस क्या कहता है ये समझिएगा बउआ। तो पहला सेंटेंस कह रहा है कि यह एक घोड़ा है, यह एक घोड़ा है। तो यह का मीनिंग बताइएगा क्या होगा बउआ हो? दिस, है ना? और दिस के साथ हम लोग प्रयोग करते हैं इज का, तो इज, और उसके बाद घोड़ा के क्या हो गया? हॉर्स हो गया। और हॉर्स में देखिएगा एच हमारा क्या है? कॉन्सोनेंट है, तो कॉन्सोनेंट के पहले क्या लगाते हैं? ए लगाते हैं। तो दिस इज ए हॉर्स, कितना आसान है ना। अगला देखिए, वह एक हाथी है, वह एक हाथी है। तो वह का मीनिंग बताइएगा बउआ हो, तो डैट, और डैट के साथ हम लोग प्रयोग करते हैं इज का। उसके बाद हाथी का क्या होता है? तो एलिफेंट। और एलिफेंट का पहला अक्षर देखिएगा ई हमारा क्या है? वॉवेल है, तो वॉवेल के साथ एन का प्रयोग करते हैं। तो क्या बन गया हमारा? That is an elephant. कितना आसान है ना। अगला देखिएगा, यह एक अंडा है, तो यह का मीनिंग बताइएगा बउआ हो, तो दिस, और दिस के साथ हम लोग प्रयोग करते हैं इज का। और अंडा का क्या हो गया? ईग। आई के में पहला अक्षर देखिएगा ई हमारा क्या है? वॉवेल है, तो क्या लगाएंगे? एन। तो क्या बन गया? दिस इज एन ईग, या एग भी पढ़ सकते हैं इसको, है ना। तो चलिए बउआ हो, हम लोग आगे चलते हैं। आगे कहता है कि वह एक सेब है, वह एक सेब है, तो क्या बनेगा? That is an Apple, वह एक सेब है। That is an apple. अगला, यह छाता है, यह छाता है।
तो क्या बन गया? This is an umbrella, this is an umbrella. वह दवात है, तो वह दवात है कि क्या बनेगा? तो that is an ink pot, that is an ink pot. यह बैल है, यह बैल है, तो क्या बनेगा? This is an ox, this is an ox. वह गधा है, तो क्या बनेगा? That is an ass, that is an ass, है कि नहीं? अगला देखते हैं बाबा हम लोग। अगला कहता है यह उल्लू है, यह उल्लू है, तो क्या बनेगा? This is an owl, this is an owl. यह चींटी है, तो क्या बनेगा? That is an, this is an ant, this is an ant. वह कुल्हाड़ी है, वह कुल्हाड़ी है, तो क्या बनेगा? That is an axe, that is an axe, है कि नहीं? सीख रहे हैं बाबा हो। अगला चलिए था, अगला हम लोग चलेंगे। कह रहा है कि यह नारंगी है, यह नारंगी है, तो क्या बनेगा? This is an orange, this is an orange. वह आम है, तो क्या बनेगा? That is a mango, that is a mango, है कि नहीं? मैं एक लेखक हूँ, तो क्या बनेगा? I am a writer, I am a writer. तुम कलाकार हो, तुम एक कलाकार हो, तो क्या बनेगा? You are an artist, you are an artist. तो आपको तो पता है बाबा हो, A An का प्रयोग कहाँ करते हैं, है ना? तो बस ए का प्रयोग करते हैं कॉन्सोनेंट के पहले और An का प्रयोग करते हैं वॉवेल के पहले। अगला देखिए, आप एक अफसर हैं, आप एक अफसर हैं, तो क्या बनेगा? You are an officer, you are an officer, है कि नहीं? आगे चलिए बाबा, आगे हम लोग देख रहे हैं, कह रहा है कि राम एक हिंदुस्तानी है, राम एक हिंदुस्तानी है, तो Ram is a Hindustani, Ram is a Hindustani. तुम एक हिंदू हो, तुम एक हिंदू हो, तो क्या बनेगा? You are a Hindu, you are a Hindu. अगला, वह एक संपादक है, वह एक संपादक है, तो क्या बनेगा? He is an editor, he is an editor. आप एक अंग्रेज हैं, आप एक अंग्रेज हैं, तो क्या बनेगा? You are an Englishman, you are an Englishman.
यह पानी है, यह पानी है, तो क्या बनेगा? This is water. तो कहिएगा ऐसा इसमें A An के प्रयोग नहीं करेंगे, तो इसमें A An के प्रयोग नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? तो जिस नाउन को हम लोग नहीं गिनेंगे उसमें A An के प्रयोग नहीं होता है। याद हुआ? जिस नाउन को हम लोग नहीं गिनेंगे, जैसे यहाँ पे पानी है तो पानी का हम लोग गिन सकते हैं नहीं ना, तो जब पानी को नहीं गिनेंगे तो इसके पहले A An के प्रयोग नहीं करेंगे, A An के प्रयोग नहीं करेंगे। आया समझ में? जिसमें गिनेंगे उसी में लगाएंगे, जिसको गिनेंगे उसी में लगाएंगे, जिसको नहीं गिनेंगे तो उसमें नहीं लगाएंगे। आया समझ में बाबा हो? तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग। कहता है वह आटा है, वह आटा है, तो that is flour. Flour को गिनेंगे नहीं ना, तो नहीं लगाएंगे। यह तेल है, तो this is oil, this is oil. यह चाय है, this is T. अब आप लोग को समझ में आ रहा होगा है ना कि जिसको नहीं गिनेंगे तो उसमें A An का प्रयोग नहीं करेंगे। आया समझ में ना? तो चलिए आगे चलते हैं बाबा हो। वह सीता है, अगला क्या है? वह वह सीता है, तो that is Sita. वह सीता है, that is Sita. मैं मदन हूँ, I am Madan, I am Madan. देखिए किसी का नाम रहेगा बाबा हो, किसी का नाम रहेगा, स्पेशल नाम रहेगा, तो उसके पहले भी A An के प्रयोग नहीं करते हैं। जिसका, जिस किसी का अपना स्पेशल नाम हो, जैसे यहाँ पे देखिए सीता नाम है ना, तो नहीं लगाएंगे। मदन नाम है ना, तो नहीं लगाएंगे, A An के प्रयोग नहीं करेंगे। तो चलिए बबुआ अगला है, मैं कवि हूँ, तो कवि को तो गिनेंगे, तो देखिए इसमें लगाएंगे I am a poet, I am a poet. तुम रवि हो, तो देखिए रवि स्पेशल नाम हो गया तो नहीं लगेगा। तो तुम रवि हो तो you are Ravi, you are Ravi. मैं छात्र हूँ, तो क्या बनेगा? छात्र को तो गिनेंगे, तो क्या बनाएंगे? I am a student, I am a student. आ रहा समझ में बउआ हो? बउआ हो आज के वीडियो में बस इतना ही है, है ना। तो बउआ हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बउआ हो। अब ऐसे हम आपको मन लगाते रहेंगे, पढ़ाते रहेंगे, है ना। तो फिर हम लोग मिलते हैं बउआ हो ब्रेक के बाद। तब तक के लिए जय हिंद। आप भी बोलिए जोर से जय हिंद।